आज की वीडियो में मैं आपको दो ऐसे टॉपिक कवर करके दिखाऊंगा जिसकी आपको बहुत ही ज़रूरत है। पहला टॉपिक ये है कि मोबाइल से अगर हम रील्स को अपलोड करें तो उसका सही तरीका क्या है जिससे वो रिकमेंडेशन में जाए और आपकी वो रील्स वायरल हो। दूसरा तरीका आपको ये बताऊंगा कि आपने रील्स को वायरल कैसे करना है, कौन सी चीज़ों का आपने ख्याल रखना है कि आपकी रील्स वायरल होना स्टार्ट हो जाए और ईजिली आप उससे पैसे कमा सकें। तो बहुत ज़्यादा ऐसे दोस्त हैं जो कि मतलब रील्स पे काम कर रहे हैं, शॉर्ट वीडियोज़ पे काम कर रहे हैं और उनकी रील्स वायरल नहीं हो रही। तो ये दोनों टॉपिक आज मैं आपको परफॉर्म करके दिखाऊंगा कि आप भी मतलब थोड़ा सा अपना मेथड चेंज करके अपनी रील्स को वायरल कर सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको आपने एक लाइक ज़रूर करना है, चैनल पे नए हैं तो इसको आपने सब्सक्राइब कर लेना है। और अगर आप फेसबुक से पैसे कमाना चाहते हैं तो आपको यही कहूँगा कि सिर्फ और सिर्फ रील्स पे काम करें, बहुत ज़्यादा पैसे हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
तो फ्रेंड्स, आपके साथ मैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन शेयर करता हूं और स्टेप वन बताता हूं जो आप गलत करते हैं जिसकी वजह से आपकी रील्स वायरल नहीं होती और आपकी रील्स रिकमेंडेशन में नहीं जाती। वो है, यहाँ पे आपको एक स्टोरी का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे आपको रील्स का ऑप्शन मिल रहा है और ऊपर आपको एक ऑप्शन मिल रहा होता है कि आप कोई भी क्रिएट मतलब पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप क्या करते हैं, आप यहाँ पे व्हाट्स your mind पे क्लिक करते हैं और यहाँ से ना ऐड फोटो या ऐड वीडियो करके उसको अपलोड कर देते हैं। आपने रील्स को इस तरीके से अपलोड नहीं करना, ये गलत तरीका है रील्स को अपलोड करने का और 90% लोग यही करते हैं। अब सही तरीका क्या है जिससे आपकी रील्स वायरल हो, तो आपने क्या करना है, आपने अपने पेज के होम पेज पे आ जाना है और यहाँ पे आपको एक स्टोरी का ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ से आपको एक रील्स का ऑप्शन मिल रहा है। उसके साथ साथ आपको एक रेड बॉक्स मिल रहा है जिसके ऊपर आपको लिखा हुआ है क्रिएट ए रील, आपने उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे ना तो आपकी गैलरी आ जाएगी। आपने यहाँ से अपनी रील्स को सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद जैसे ही आपके सामने आएगी ना तो कुछ इस तरीके से वो रील्स आपके सामने आएगी। अब आपने दूसरी चीज़ ये क्या करनी है कि अगर आप इसके अंदर कोई साउंड वगैरह ऐड करना चाहते हैं तो आपने फेसबुक वाला साउंड यूज़ करना है, आपने अपनी तरफ से ऐड नहीं करना है। एक तो ओरिजिनल साउंड है, यहाँ पे आपको दो ऑप्शनें मिल रही हैं जो कि इस वीडियो का है, ठीक है, और दूसरा है कि जो आपने खुद से ऐड करना है। अब बहुत सारे बंदे कहते हैं कि अगर हम म्यूज़िक फेसबुक का यूज़ करें जो कि म्यूज़िक फेसबुक पे पड़ा हुआ है तो उससे पेज क्वालिटी में कोई इशू आएगा नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, आपके पेज क्वालिटी पे कोई इशू नहीं आएगा। आप फेसबुक वाला म्यूज़िक जहाँ पे ऐड म्यूज़िक ऑप्शन है ना यहाँ से लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप टेक्स्ट ऐड कर दें अपनी वीडियो से रिलेटेड या कोई फ़नी सा इमोजी यहाँ पे लगा दें जिससे लोगों को अट्रैक्शन मिले। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने सिंपल नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे ना तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा बंदे गलती करते हैं, वो क्या गलती करते हैं मैं यहाँ पे आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ कि वो सिंपल टाइटल लिखते हैं या हैशटैग लिखते हैं। अब आपने ऐसा नहीं करना, आपने फेसबुक के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपने काम करना है। तो फेसबुक आपको क्या कहते हैं, यहाँ पे मैं आपको शो करवा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप कुछ इस तरह से टाइटल लिख के या हैशटैग लिख के अकेले यहाँ से पोस्ट कर देते हैं। आपने क्या करना है, फेसबुक खुद आपको कह रही है कि आपने टाइटल भी ऐड करना है और हैशटैग भी ऐड करना है। यहाँ पे ये देखें मैंने एक बॉक्स बनाया है और इस बॉक्स के अंदर आप देख सकते हैं फेसबुक कह रहा है कि आपकी रील किस से रिलेटेड है, दूसरा अपने हैशटैग ऐड करें। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ इसको। यहाँ पे ये देखें डिस्क्राइब your reel, उसके बाद नीचे लिखा हुआ है ऐड हैशटैग here, मतलब आपने ये दोनों चीज़ें लिखनी है, उसके बाद आपने रील को पोस्ट करना है। अब वो कैसे लिखनी है, एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे एक स्पाइडरमैन है इस वीडियो के अंदर और एक बनाना टाइप इंसान है। तो मैं यहाँ पे इसका जो टाइटल लिखूंगा ना वो मैं लिखूंगा स्पाइडरमैन वर्सेस बनाना, ठीक है। उसके बाद नीचे हैशटैग डालूंगा। अब हैशटैग बहुत ही मैटर करते हैं और बहुत ज़्यादा लोग फालतू वाले हैशटैग यूज़ कर लेते हैं अपनी रील्स के अंदर, जिसकी वजह से उनकी रील्स वायरल नहीं होती। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे वो हैशटैग डालने हैं जो कि ट्रेंडिंग पे चल रहे हैं। वो कैसे निकालने हैं, गूगल पे आ जाना है, यहाँ पे बेस्ट हैशटैग लिखेंगे ना तो आपके सामने एक वेबसाइट आ जाएगी। यहाँ पे आपने इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ से अपने मर्जी से रिलेटेड कंटेंट के हैशटैग मतलब फाइंड कर सकते हैं। अगर आप फाइंड नहीं करना चाहते, ट्रेंडिंग वाले हैशटैग आपने उठाने हैं जो कि हर वीडियो के साथ यूज़ हो जाए, तो वो आपने क्या करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है तो नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगी। यहाँ पे ये देखें नीचे आपको काफ़ी सारे हैशटैग की ऑप्शन मिल जाएगी और यहाँ पे आपको कुकिंग से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड, फूड से रिलेटेड हर तरह के मतलब हैशटैग यहाँ पे मिल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको हेल्थ से रिलेटेड दिखा देता हूँ कि यहाँ पे पड़े हुए हैं। ये देखें ये हेल्थ से रिलेटेड जो कि टॉप ट्रेंडिंग पे चल रहे हैं ना, जिन हैशटैग को सबसे ज़्यादा सर्च किया जा रहा है और जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा इंगेजमेंट आ रही है, वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। अब आपने वापस आना और यहाँ पे जो पॉपुलर हैशटैग है ना वो वाली कैटेगरी ओपन कर लेनी है और यहाँ से आपके सामने वो पॉपुलर हैशटैग आ जाएंगे। तो ये देखें सिंपल आपने कॉपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और ये हैशटैग आपके कॉपी हो जाएंगे और आप इसको अपनी रील्स के लिए यूज़ कर सकते हो। तो ये देखें ये हैशटैग हमने कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद वापस अपने पेज पे आना है। पेज पे आने के बाद आपने वो हैशटैग यहाँ पे इंटर करके ना, पहले इंटर करना फिर यहाँ पे हैशटैग पेस्ट कर देने। अब ये आपके हैशटैग आ गए हैं। तो इस तरीके से आपने इसका टाइटल और हैशटैग डालने हैं। आप देखेंगे कि विद इन वन वीक आपका मतलब ना व्यू आना स्टार्ट हो गया, रील्स वायरल होना स्टार्ट हो गई है। उसके बाद एक चीज़ आपने और करनी है, ये गलती आप बहुत ज़्यादा लोग करते हैं। क्या करते हैं, यहाँ पे नीचे आपको मैं दिखाता हूँ कि आपके पास ना जो ऑप्शन है जिनमें tag, people, location, ads, topic, boost reel और सी मोर सेटिंग, यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप सी मोर सेटिंग पे क्लिक करेंगे ना, आपके सामने दो ऑप्शनें आएंगी, एक आएगी स्टार वाली और दूसरी आएगी एड्स और रील्स वाली। इन दोनों को आपने ऑन कर लेना है। अगर आपका पेज एड्स और रील्स से मोनेटाइज है तो आपके पास एड्स और रील्स वाली ऑप्शन आएगी, अदरवाइज नहीं आएगी। तो यहाँ पे आपने इन दोनों को ऑन कर लेना है, इससे आपकी अर्निंग भी इंक्रीज होगी अगर आपका पेज मोनेटाइज है। उसके बाद आपने सिंपल क्या करना है, आपने इस रील को पोस्ट कर देना है। जैसे ही आप पोस्ट करेंगे आपकी रील्स मतलब आपके पेज पे पोस्ट हो जाएगी। तो ये एक राइट तरीका है। उसके बाद अगर आप Schedule करना चाहें तो आप क्रिएटर स्टूडियो से इनको Schedule भी कर सकते हैं, लेकिन तरीका आपने सेम भी यूज़ करना है। तो ये तो हो गया पहला टॉपिक। अब मेन बात करते हैं कि मेन टॉपिक क्या है जिससे आपकी रील्स वायरल होंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले आपने अपने सी इनसाइड पे आ जाना है और यहाँ पे आने के बाद आपको रीच और फॉलोअर वगैरह नजर आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो आपने यहाँ से जो आपकी रील सबसे अच्छी परफॉर्म कर रही है ना, उसका टाइम और उसके हैशटैग नोट कर लेने हैं, ठीक है। यहाँ पे ये देखें आपकी वीडियो आपको शो हो रही है टॉप पोस्ट आपने इसके हैशटैग और इसका टाइम जब आपने ये अपलोड की थी वो आपने नोट डाउन कर लेना है। नोट डाउन करने के बाद ना आपने अपनी सारी रील्स उसी टाइम के मुताबिक और उन हैशटैग से रिलेटेड ही पोस्ट करनी है और उसका टाइटल थोड़ा सा आपने चेंज कर देना है। जब आप ये करेंगे ना तो आपका मतलब अच्छा खासा व्यूज़ आना स्टार्ट हो जाएगा। अब बहुत ज़्यादा बंदे कहेंगे कि जो हम पहली दफ़ा हम अपने पेज पे रील्स अपलोड कर रहे हैं उनका क्या हाल है, तो उनको मैं यहाँ पे टाइम मेंशन कर देता हूँ, आपने इस टाइम के मुताबिक अपने रील्स को अपलोड करना है। अगर आप पाकिस्तानी कंटेंट यूज़ कर रहे हैं या पाकिस्तानी कंटेंट ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं तो आपने सुबह दस से लेकर रात दस बजे तक किसी भी टाइम रील्स को अपलोड करना स्टार्ट कर देना है। अब अगर आप रात के टाइम वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको रिकमेंडेशन और एंगेजमेंट नहीं आएगी, जिसकी वजह से आपकी रील्स वायरल नहीं होगी। और अगर आप इंडियन कंटेंट है या इंडियन कंट्री को टारगेट करना चाह रहे हैं या आप इंडिया के लोगों को टारगेट करना चाह रहे हैं तो आपने इंडिया का टाइम मतलब नोट कर लेना है और उसका भी सुबह आठ दस से लेके रात आठ दस बजे तक आपने अपनी रील्स का Schedule कर देना है या पोस्ट कर देना है। अब जो लोग प्रीमियम कंटेंट पे काम कर रहे हैं, जो कि यूएसए मतलब टारगेट कर रहे हैं, प्रीमियम कंटेंट लगा रहे हैं अपनी रील्स के ऊपर और उनको मतलब एंगेजमेंट लेनी है, तो वो क्या करेंगे, वो यूएसए कंटेंट को ही टारगेट करेंगे, यूएसए टाइम को ही टारगेट करेंगे, पाकिस्तानी और इंडियन टाइम को टारगेट नहीं कर सकते। इससे ये होगा कि जो यूएसए का टाइम है और पाकिस्तान का टाइम है, इसका डिफरेंस है नौ घंटे, ठीक है। मतलब अगर पाकिस्तानी टाइम है ना, यहाँ पे रात के नौ बज रहे हैं तो वहाँ के मतलब दोपहर के बारह बज रहे होंगे। तो इस तरीके से मतलब आपने काम करना है, नौ घंटे का डिफरेंस है, आपने जो भी मतलब ऑडियंस को टारगेट करना है वो टाइम के हिसाब से टारगेट करना है। आप देखेंगे कि आपकी रील्स वायरल हो जाएगी। होप्स हो कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आपने ये बताना है कि ये वीडियो आपको कैसी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको एक लाइक आपने ज़रूर करना है, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब आपने ज़रूर करना है और इससे नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे हो आपने वो भी कमेंट ज़रूर करनी है। तो अपने भाई को तो इजाज़त, मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।